Hello guys, welcome to Jupiter Classes. स्वागत है आप सभी का। JKSSB Supervisor के लिए हम स्टार्ट करेंगे यहाँ पर मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स का जो पहला जो चैप्टर रहने वाला, पहला यूनिट रहने वाला है, वो रहने वाला है नंबर सिस्टम। ठीक है, तो नंबर सिस्टम स्टार्ट करते हैं बिना कोई देरी किए। तो नंबर सिस्टम समझने से पहले इसमें जो ये नंबर है, नंबर को समझना पड़ेगा। नंबर क्या होता है, ठीक है, number is combination combination of digits. Digits के कॉम्बिनेशन को हम बोलते हैं नंबर। ठीक है, अब डिजिट्स क्या होते हैं? डिजिट्स होते हैं जीरो से लेके नाइन तक जो ये सिंबल्स हैं इनको कहेंगे डिजिट्स। ये अपने आप में भी नंबर ही होते हैं और साथ में इनके कॉम्बिनेशन को भी नंबर कहते हैं। ठीक है, जैसे नाइन जीरो नाइन्टी है, ये नंबर है, एटी वन जो है नंबर है, ये इन्हीं डिजिट्स का कॉम्बिनेशन है, इन्हीं को हम कहेंगे नंबर। ठीक है, तो ये समझ में आ गया। अब हम पढ़ेंगे नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं। Natural numbers, numbers that are used for counting are called natural numbers. Counting के लिए यूज करते हैं, बचपन से हम पढ़ते आ रहे हैं वन टू थ्री फोर। ठीक है, तो नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं? जो वन से स्टार्ट हो। ये वो सिस्टम ऑफ नंबर है जो वन से स्टार्ट हो टू इन्फिनिटी। ठीक है, बचपन में तो हमने सौ तक पढ़ लिया, उसके बाद फिनिश कर दिया। हमने सोचा कि साउंड जो काउंटिंग होती है वो हंड्रेड तक होती है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। जो काउंटिंग है वो इन्फिनाइट रहती है, काउंटिंग आगे चलती जाती है। ठीक है, कोई नंबर कितना भी बड़ा हो वो उससे बड़ा भी कोई ना कोई नंबर होता ही है इस यूनिवर्स में। सबसे छोटा smallest natural number, natural number जो रहेगा वो रहेगा वन, और सबसे ग्रेटेस्ट नेचुरल नंबर जो रहेगा वो नॉट डिफाइंड या इन्फिनिटी कहेंगे हम उसको, ये रहेगा। ठीक है, तो ये आगे नेचुरल नंबर्स। नेचुरल नंबर्स को हम एन से भी डिनोट करते हैं। बुक्स में एन को थोड़ा बोल्ड किया हुआ है, यहाँ पर हम सिंपली एन लिखेंगे, एन मीन्स नेचुरल नंबर। ठीक है, तो कभी भी अगर एग्जाम में आपके एन लिखा हुआ है वहां पर, अगर एन स्पेसिफाइड नहीं है, स्पेसिफाइड का मतलब ये है कि एन की कोई और वैल्यू नहीं दी हुई है, तो वो नेचुरल नंबर ही होगा। अब नेचुरल नंबर्स में अब और क्या है, इवन नंबर्स, इवन नंबर्स और ऑड नंबर्स। ठीक है, इवन नंबर्स क्या होते हैं? टू फोर सिक्स एट। जो भी डिजिट्स, जो भी जो भी नंबर्स टू फोर सिक्स एट से जो उनके वंस प्लेस पे अगर टू फोर सिक्स एट है तो वो इवन नंबर्स माने जाएंगे। ऑड नंबर्स में क्या है, वन थ्री, फाइव, सेवन और नाइन, ठीक है, ये ऑड नंबर्स माने जाएंगे। जिन भी नंबर्स के एंड में one three five seven nine है वो ऑड नंबर्स है, ठीक है, और ये इंडिविजुअली ये नंबर्स जो है ये भी ऑड नंबर्स है, ठीक है। ऑड नंबर्स को डिनोट किया जाता है ओ से, इवन नंबर्स को डिनोट किया जाता है ई से, ठीक है, ये भी बात याद रखनी है। और साथ में जीरो जो है ना इवन है ना ऑड है, लेकिन जिन भी नंबर्स के एंड में जीरो आता है, फॉर एग्जांपल फोर जीरो फोर्टी, ये इवन नंबर हो जाता है, ठीक है। और सबसे छोटा इवन नंबर जो है, स्मॉलेस्ट इवन नंबर टू रहेगा और स्मॉलेस्ट ऑड नंबर जो है वो वन रहेगा। ग्रेटेस्ट इवन नंबर और greatest odd numbers not defined, infinity है, ये हमने फाइंड आउट किया ही नहीं है अभी तक, ठीक है। तो ये आ गए हमारे इवन नंबर्स और ऑड नंबर्स। अब इसके बाद क्या है, डिविजिबिलिटी के बेसिस पे दो टाइप के नेचुरल नंबर्स बनते हैं, ठीक है, डिविजिबिलिटी के बेसिस पे, on basis of basis of divisibility, ठीक है, या उन नंबर्स के फैक्टर्स क्या-क्या होंगे, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले आता है प्राइम नंबर्स और कंपोजिट नंबर्स। प्राइम नंबर्स वो नंबर होते हैं जिनका फैक्टर वन होता है, factor is one and number itself, ठीक है। इनके सिर्फ दो ही फैक्टर्स रहेंगे प्राइम नंबर्स के, वो है एक तो वन रहेगा और दूसरा वो खुद नंबर रहेगा। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल इसकी ये है, फॉर एग्जाम्पल टू है, टू के फैक्टर्स uh, क्या क्या है, वन है, वन टू जार टू और टू खुद भी है, टू वन जार टू, और किसी के टेबल में तो ये आता नहीं है, ठीक है। तो ये आ गई छोटी सी एग्जाम्पल प्राइम नंबर्स की, ठीक है। उसके बाद कंपोजिट नंबर्स क्या होते हैं, कंपोजिट नंबर्स के मोर देन टू फैक्टर्स, दो से ज्यादा फैक्टर्स होते हैं, ठीक है, दो से ज्यादा फैक्टर्स होते हैं इनके। फॉर एग्जांपल फोर, फोर के फैक्टर क्या क्या है, वन के टेबल में भी आता है, टू के टेबल में भी आता है और खुद के टेबल में भी आता है, तो इसके दो से ज्यादा फैक्टर्स हो गए हैं, इसलिए ये कंपोजिट नंबर है, ठीक है, इजी है। हर एक कंपोजिट नंबर जो है, हर एक कंपोजिट नंबर, इसको साफ कर लेता हूं, हर एक कंपोजिट नंबर को उसके प्राइम नंबर्स के फैक्टर्स में कैटेगराइज किया जा सकता है, ठीक है।
जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास कोई नंबर है, कोई कंपोजिट नंबर है फॉर एग्जांपल 24, तो 24 को अगर हमने इसके फैक्टर्स फाइंड आउट करने हैं तो इसके क्या रहेंगे, two into two, two two ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट और एट थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर। तो ये सभी क्या हैं, ये सभी हैं प्राइम नंबर्स, ठीक है। इनकी कंपोजिट नंबर्स की फैक्टराइज कर, फैक्टराइजेशन करने पर हमें प्राइम नंबर्स मिलते हैं, ठीक है। इसी को कहते हैं हम प्राइम फैक्टराइजेशन, ठीक है, प्राइम फैक्टराइजेशन। इस चीज को याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। छोटी छोटी चीजें बेसिक अगर याद रहेगा तो ही आगे कुछ बन पाएगा, ठीक है। उसके बाद आगे whole numbers, whole numbers, whole numbers क्या होते हैं? Natural numbers, numbers with zero. Zero के साथ जो भी नंबर्स होंगे, जो भी नंबर सिस्टम जो होगा वो जीरो के साथ होगा, उनको कहेंगे हम होल नंबर्स, ठीक है। तो ये जीरो से स्टार्ट होंगे टू the infinity. सबसे बड़ा जो होल नंबर होगा वो होगा ही नहीं, हमें पता ही नहीं है। सबसे छोटा होल नंबर जीरो है, ये बात याद रखनी है। होल नंबर्स को हम डब्ल्यू से डिनोट करते हैं, ये बात याद रखना, ठीक है। तो ये आगे होल नंबर्स जीरो से स्टार्ट होंगे इन्फिनिटी तक, ठीक है। हाँ, ये हो सकता है कि जब आपको आ, कोई कैटेगराइजेशन दी होगी, आ, जैसे फॉर एग्जांपल आपको बोला है write seven whole numbers less than nine, nine से छोटे होल नंबर्स आपको बोले हैं फाइंड आउट करने के लिए, तो नौ से नीचे तो ज़्यादा ही होल नंबर्स हैं, लेकिन हमें सात बताने हैं, तो हम नौ से नीचे के देखेंगे। अब यहाँ पर जो ग्रेटेस्ट होल नंबर रहेगा वो रहेगा एट, ठीक है, क्योंकि नाइन से नीचे एट ही आता है, नाइन से पहले एट ही आता है, तो यहाँ पर greatest whole number less than nine जो रहेगा वो एट रहेगा। तो यहाँ पर कैटेगराइज करके दिया हुआ है, क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करता है कि क्वेश्चन क्या है, वरना ग्रेटेस्ट होल नंबर या ग्रेटेस्ट कोई भी नंबर जो है अगर डिफाइंड नहीं है तो वो सच में डिफाइंड नहीं है, वो इन्फिनिटी रहेगा, वो हम फाइंड आउट नहीं कर सकते, ठीक है। इंटीजर्स क्या होते हैं? इंटीजर्स, ठीक है, इंटीजर्स क्या है? Natural numbers, natural numbers with their with their negatives, and zero, ठीक है, with their negatives and zero, इनको कहेंगे हम इंटीजर्स। आई से डिनोट किया जाता है या जेड से डिनोट किया जाता है, इनको याद रखना, आई और जेड, ठीक है। इंटीजर्स क्या रहेंगे? Positive natural numbers. Natural numbers अभी हमने पढ़ा 1 2 3 टू इन्फिनिटी, ठीक है। इनके नेगेटिव्स, नेगेटिव्स मतलब माइनस वन, ठीक है, minus two, minus three to minus infinity, यही रहेंगे, और अलॉन्ग विद जीरो, ठीक है, जीरो के साथ रहेंगे ये। तो ये आगे हमारे इंटीजर्स, आई से डिनोट किया जा-, जाता है या जेड से डिनोट किया जाता है। स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट इंटीजर जो है वो फाइंड आउट नहीं है, वो इन्फिनिटी रहेगा, ठीक है, डिटरमाइन नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये आ गया इंटीजर। या अब अभी तक हमने जो पढ़ा whole numbers, natural numbers, odd numbers, even numbers, उसमें हमारे पास स्मॉलेस्ट, अ, नंबर्स तो थे, लेकिन इंटीजर्स में स्मॉलेस्ट और ग्रेटेस्ट नेचुरल नंबर जो है वो डिटरमाइन नहीं हो सकता। ये आगे हमारे इंटीजर्स। याद रखने वाली चीजें क्या है, 1 जो है वो ना ही प्राइम है ना ही वो कंपोजिट है, इनको याद रखेंगे। 1 जो है वो ऑड इंटीजर है, ऑड इंटीजर है, ठीक है। 0 जो है नाइदर पॉजिटिव नॉर नेगेटिव, ठीक है, 1 ना ही पॉजिटिव रहेगा ना ही नेगेटिव रहेगा। 0 जो है इवन इंटीजर है, ये मैंने पहले बता दिया, 0 इवन इंटीजर है, 0 is an even integer, ठीक है, पहले भी बताया था। 2 जो है वो स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर है, और ये बात याद रखनी है। और यही 2 जो है यही इकलौता one and only, only even prime number है। अगर जैसे आ गया आपको कि स्मॉलेस्ट इवन प्राइम नंबर कौन सा है तो वो 2 रहेगा, और इकलौता इवन प्राइम नंबर भी 2 ही है, स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर भी 2 है और इकलौता इवन प्राइम नंबर भी 2 ही है। वरना जितने भी प्राइम नंबर्स हैं जिनके सिर्फ 2 ही फैक्टर्स हैं वो ऑड ही रहते हैं, ठीक है, इवन नहीं रहते। सिर्फ 2 एक ऐसा आ, आ, ऐसा नंबर है जो प्राइम है और स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर भी है, ठीक है, इवन प्राइम नंबर है और स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर भी है, ठीक है। उसके बाद नंबर लाइन, ये बेसिक है, बेसिक थोड़ा क्लियर होगा फिर आगे जाके हम समझ पाएंगे आसानी से, ठीक है। नंबर लाइन क्या होती है? नंबर लाइन एक स्ट्रेट लाइन होती है, एक स्ट्रेट लाइन होती है जिसमें सेंटर में जीरो होता है, लेफ्ट साइड में नेगेटिव्स होते हैं और राइट साइड में पॉजिटिव्स होते हैं, ठीक है। सिंपल सी बात है, स्ट्रेट लाइन है एक जिसमें सेंटर में जीरो रहेगा, लेफ्ट में नेगेटिव्स रहेंगे और राइट साइड में पॉजिटिव्स रहेंगे। यहां से इस नंबर लाइन में left to right value increases, ठीक है, लेफ्ट से राइट में वैल्यू जो है वो इंक्रीज होगी and right to left value decrease होगी, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए माइनस टू बड़ा है या माइनस वन, माइनस वन इसमें बड़ा है, माइनस थ्री से माइनस वन बड़ा है, माइनस थ्री से जीरो बड़ा है, वन जो है वो इनसे, इसके लेफ्ट वालों से बड़ा है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको नंबर लाइन कोई दी हुई है, नंबर लाइन आपको पूछा जाए कि ये नंबर लाइन जो है ये ठीक है या नहीं है, तो उसमें अगर फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर जीरो के बाद टू दिया है, ठीक है, और टू के बाद वन दे दिया है, तो ये गलत नंबर लाइन है, क्योंकि हमने नंबर लाइन में अभी क्या पढ़ा कि लेफ्ट से राइट में वैल्यू इंक्रीज होती है। हाँ, नंबर लाइन में कभी ऐसा हो सकता है, जरूरी नहीं है कि हम वहां पर बिल्कुल सीक्वेंस और सीरीज में नंबर्स को आ, करेंगे कि हाँ भाई काउंटिंग के हिसाब से ही नंबर लाइन में आएगा। जीरो के बाद ऐसे टू फोर सेवन लिख करके हम ऐसे भी नंबर लाइन दे सकते हैं, ठीक है, डिपेंडिंग अपॉन की क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है वहां पर, ठीक है। ये आगे आपकी नंबर लाइन, ठीक है। रियल नंबर्स क्या होते हैं? रियल नंबर्स क्या होते हैं? रियल नंबर्स, जो भी नंबर्स नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट किए जा सकते हैं उनको हम रियल नंबर्स कहेंगे, ठीक है। पॉजिटिव रियल नंबर्स को R positive, R to the power plus, ठीक है, इससे डिनोट किया जाता है पॉजिटिव रियल नंबर्स को, ठीक है, और नेगेटिव्स को R negative, negative real numbers, ठीक है, ऐसे डिनोट किया जाता है। रियल नंबर्स जो होते हैं वो real numbers rational and irrational का एडिशन होता है, ठीक है, का एडिशन होता है, जिसको हम कहेंगे real numbers is equal to rational number, rational plus irrational, ठीक है, इसको हम याद रखेंगे, ठीक है। इजी, कोई मुश्किल तो नहीं है, ठीक है। अभी हम डेफिनेशंस वगैरह बेसिक्स जो हैं वो उन सभी को देख रहे हैं, ठीक है। अब रेशनल नंबर्स क्या होते हैं, ठीक है, जितनी भी टर्म्स आती हैं इनको नोट करो, ठीक है। रेशनल नंबर्स क्या होते हैं, रेशनल नंबर्स, रेशनल नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जिनको हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, वही रेशनल नंबर्स होते हैं। और इसमें कंडीशन क्या है कि Q is not equal to zero, ठीक है, क्यू कभी भी जीरो नहीं हो सकता, पी अपॉन क्यू की फॉर्म में होते हैं, वहां पर क्यू जो है वो जीरो के बराबर नहीं हो सकता। फॉर एग्जाम्पल पी जो है पी थ्री है और क्यू जो है वो जीरो है, तो जीरो से हम किसी भी नंबर को डिवाइड नहीं कर सकते, ये not defined आ जाएगा, not defined, ठीक है। तो क्या होते हैं रेशनल नंबर्स? रेशनल नंबर्स को फिलहाल क्यू से डिनोट करते हैं, Q is equal to P upon Q, ठीक है। पी अपॉन क्यू की फॉर्म में जिन भी नंबर्स को हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं वो रेशनल नंबर्स होते हैं, ठीक है। किन्हीं भी दो रेशनल, किन्हीं भी दो, फॉर एग्जांपल हमारे पास आ, इसमें याद रखने वाली जो चीजें हैं वो क्या है, जीरो जो है रेशनल नंबर है, ठीक है, जीरो जो है वो रेशनल नंबर है, ठीक है। स्मॉलेस्ट रेशनल नंबर जो है वो डिटरमाइन नहीं हो सकता और लार्जेस्ट रेशनल नंबर है वो भी डिटरमाइन नहीं हो सकता। उसके बाद every fraction and decimal, decimal या decimal fraction is a rational number. हर एक फ्रैक्शन या जो डेसिमल फ्रैक्शन है वो रेशनल नंबर होगी, ठीक है। ये बातें याद रखनी है। हर एक इंटीजर जो होगा वो <coughs> वो भी रेशनल नंबर होगा, मतलब कि नेगेटिव पॉजिटिव जो भी हैं वो रेशनल नंबर्स होंगे, ठीक है। रेशनल नंबर्स, अब हमारे पास इसकी एक हमारे पास एक मेथड है, ठीक है, कि अगर x and y are rational number, अगर x और y जो है वो रेशनल नंबर्स हैं तो x plus y upon two जो है ये भी रेशनल नंबर होगा, ये भी रेशनल नंबर होगा between x and y, x और y के बीच में ये एक रेशनल नंबर होगा, ठीक है, सिंपल है।
फॉर एग्जाम्पल हमारे पास है, हम फाइंड आउट करेंगे find rational numbers, two rational numbers, दो फाइंड आउट करेंगे, two rational numbers between three and five, ठीक है। तो थ्री और फाइव के बीच में हम कोई दो रेशनल नंबर्स को हम फाइंड आउट करेंगे। तो अभी हमने क्या पता, पता किया x plus y upon two जो है वो भी रेशनल नंबर होगा, ठीक है। तो three plus five upon two, दो ही नंबर्स हैं, फाइव और थ्री एट होते हैं, eight upon two, two four jar eight, ठीक है। Four is a rational number, क्योंकि अभी हमने पढ़ा कि हर एक इंटीजर जो होगा वो रेशनल नंबर होगा, ठीक है। उसके बाद अभी एक और फाइंड आउट करना है, एक और फाइंड आउट करने के लिए थ्री और फाइव के बीच में तो पता चल गया हमें फोर, ये तो एक बेसिक सी कॉमन सी बात है, थ्री और फाइव के बीच में फोर ही है, तो वो फोर रेशनल नंबर होगा। अब फोर और अभी हमें एक और रेशनल नंबर फाइंड आउट करना है, क्योंकि दो बोले हैं ना, तो हम क्या करेंगे, थ्री और फोर के बीच में हम एक रेशनल नंबर ढूँढने की कोशिश करेंगे, ठीक है। थ्री और फोर के बीच में फोर और थ्री कितना हुआ, सेवन, सेवन अपॉन टू, ठीक है। Seven upon two is also a rational number. Rational number या सेवन अपॉन टू, अभी फोर कहा ये रेशनल नंबर है, अभी सेवन अपॉन टू ये रेशनल नंबर है। हम फोर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं पी अपॉन क्यू की फॉर्म में, फोर अपॉन वन ही है ना ये, यहां पर टू वन जार टू और टू फोर जार एट किया तो four upon one rational number है, ठीक है। सेवन अपॉन टू रेशनल नंबर है। अभी हमने पढ़ा कि हर एक फ्रैक्शन जो होगी, हर एक फ्रैक्शन जो होगी वो रेशनल नंबर होगी, ठीक है, तो इसीलिए ये रेशनल नंबर है, ठीक है। और हर एक, हर दो रेशनल नंबर्स के बीच में, हर दो रेशनल नंबर्स के बीच में हम infinite number of, infinite number of rational number ढूंढ सकते हैं, ठीक है। तो ये आ गया हमारा रेशनल नंबर्स, ठीक है, इजी, इसमें कोई मुश्किल नहीं है, ठीक है, आसान सी चीज है, ठीक है। इरेशनल नंबर्स, इरेशनल नंबर्स क्या होते हैं? इरेशनल नंबर्स वो होते हैं जिनको हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, पी अपॉन क्यू की फॉर्म में हम इनको रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, ठीक है। अभी मैंने बताया था रेशनल नंबर को क्यू से डिनोट करते हैं, इरेशनल नंबर्स को हम क्यू से डिनोट करते हैं, क्यू के ऊपर ऐसे डैश या Q raise to power C, ठीक है, ऐसे डिनोट करेंगे हम इरेशनल नंबर्स को, ठीक है। और साथ में इनकी एग्जांपल्स क्या है, रूट टू हो गया, ठीक है, ये इरेशनल नंबर है, ठीक है, रूट थ्री हो गया, रूट फाइव प्लस थ्री हो गया, ये जो है ये इरेशनल नंबर्स होंगे, ठीक है। आगे ही समझ, ठीक है, इजी सी चीज है, ये इरेशनल नंबर्स होंगे।
अभी हमने पढ़ा था रियल नंबर्स क्या है, addition of, uh, rational and irrational numbers, अभी हमने यही पढ़ा था। तो इसलिए both rational and irrational numbers can be represented on number line, ठीक है। तो हम, अ, रेशनल और इरेशनल दोनों नंबर्स को हम क्या कर सकते हैं, नंबर लाइन पे, अ, रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और हर एक रियल नंबर जो होगा या तो वो रेशनल होगा या इरेशनल होगा, ये हमें पता है कि, अ, हमने रियल नंबर पढ़ा, उसमें हमने पढ़ा कि, अ, ये होता है रेशनल और इरेशनल का एडिशन, ठीक है, एडिशन या यूनियन होता है इनका, ठीक है। तो इसीलिए रियल नंबर्स, अ, क्या है, या तो वो इधर रेशनल होंगे या इरेशनल होंगे, ठीक है, दोनों में से कुछ एक होगा। कभी-कभी, कभी-कभी दो इरेशनल नंबर्स, दो इरेशनल नंबर्स का जो प्रोडक्ट होता है, कभी-कभी दो इरेशनल नंबर्स का जो प्रोडक्ट होता है वो रेशनल आता है। रूट टू पढ़ा हमने, रूट टू क्या है, इरेशनल नंबर है। अगर रूट टू को रूट टू से ही मल्टीप्लाई किया जाए तो क्या होगा, हम देख रहे हैं कि दोनों सेम है, रूट टू का स्क्वायर हो जाएगा ये, ठीक है। अब ये और ये कैंसिल होते हैं, इनका और इनका कैंसिल होने का मतलब क्या है यार, इस ये तो अलग है, ये तो अलग है, तो ये जो रूट होता है, ये रूट क्या होता है, ये वन अपॉन टू होता है, to the power one upon two ऐसे होता है, ठीक है। उसके बाद वन अपॉन टू और टू जब मल्टीप्लाई होंगे टू अपॉन टू बनाएँगे, टू और टू अब यहाँ पर कैंसिल हो गया, two to the power one हो गया, ठीक है। तो ये टू आ गया, तो टू क्या है, टू एक रेशनल नंबर है, ठीक है। तो कभी-कभी दो इरेशनल नंबर्स का जो प्रोडक्ट है वो हमें रेशनल नंबर देता है, ठीक है। हर एक पॉजिटिव इरेशनल नंबर जो है इसका नेगेटिव इरेशनल नंबर जो है इसके कॉरेस्पॉन्डिंग में होता है, ठीक है। ये बातें कुछ याद रखनी है, ठीक है। फॉर एग्जांपल हम एडिशन, एडिशन अगर देखेंगे, एडिशन देखेंगे, अ, दो इरेशनल नंबर्स का जो एडिशन जो होगा, एडिशन जो होगा वो रेशनल नंबर नहीं होगा। For example root two plus root three जो है ये फाइव के बराबर नहीं होगा, ठीक है। Root three minus root two जो है ये वन के बराबर नहीं होगा, ठीक है। अगर हम, अ, अ, रूट सिक्स को डिवाइड करेंगे रूट टू से, रूट सिक्स को डिवाइड करेंगे हम रूट टू से, तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा, ठीक है, ये कुछ ऐसा हो जाएगा, लेकिन जो आंसर आएगा हमारे पास वो रूट थ्री ही रहेगा, ठीक है। तो ये सब कुछ बेसिक चीजें हैं, इनको याद रखना जरूरी है। जब आप किसी की, आ, किसी भी क्वेश्चन की सिंप्लीफिकेशन करोगे तो वहां पर ये चीजें याद रखनी जरूरी है, ठीक है, क्योंकि ये छोटी-छोटी गलतियां ये अगर हो गई तो गेम खराब हो सकती है, ठीक है। फ्रैक्शन क्या होती है, ठीक है, फ्रैक्शन एक क्वांटिटी है जो किसी भी किसी चीज का पार्ट बताती है, ठीक है, किसी होल का part of a part of a whole, ठीक है, होल का पार्ट बताती है। फॉर एग्जांपल हमारे पास एक सर्कल है, ठीक है, इसके चार हिस्से हैं, ठीक है, एक हिस्से को मैंने यहाँ पर शेडेड, शेड कर दिया, इसके चार हिस्से हैं, चार में से एक शेड, एक जो शेडेड एरिया है उसकी फ्रैक्शन ये रहेगी, चार में से एक शेडेड है, ठीक है। अभी यहां पर दो कर दूंगा तो टू अपॉन फोर हो जाएगा, ठीक है, दो शेडेड एरिया है। तो अभी ये जो दो शेडेड एरिया जो है ये सर्कल का हाफ बना रहे हैं, यहां पर हम देख सकते हैं टू वन जार टू, टू टू जार फोर, one upon two, आधा हिस्सा है, ठीक है। तो ये याद रखने की जरूरत है, ठीक है, ये चीजें करने की जरूरत है आपको, ठीक है। टाइप्स क्या होती हैं फ्रैक्शंस की, फ्रैक्शंस की टाइप्स क्या होती हैं, फ्रैक्शन की टाइप्स क्या होती हैं, प्रॉपर फ्रैक्शन और इम्प्रॉपर, प्रॉपर और इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। प्रॉपर फ्रैक्शन क्या होती है, numerator is less than denominator, ये हो गई प्रॉपर फ्रैक्शन। जैसे फॉर एग्जांपल वन अपॉन टू है, थ्री अपॉन फोर है, ठीक है, तो ये प्रॉपर फ्रैक्शंस है, ये प्रॉपर फ्रैक्शंस है। इम्प्रॉपर फ्रैक्शंस क्या है, जिनमें न्यूमिनेटर जो है, numerator is greater than denominator, numerator is greater than denominator, ये न्यूमिनेटर होता है, ये डिनोमिनेटर होता है, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल थ्री अपॉन टू ये क्या है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है। और साथ में इसमें एक और कंडीशन है, यहां पर हम एक लाइन लगा देंगे, इसका मतलब है न्यूमिनेटर इज ग्रेटर देन और equal to denominator. For example ऐसे कोई फ्रैक्शन है तो इसमें ये दोनों बराबर हैं, तो ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है। प्रॉपर फ्रैक्शन ये है, ये फ्रैक्शन है, लेकिन इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, प्रॉपर नहीं है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, ठीक है। तो ये हमारी आ गई fractions, proper and improper fraction.
तो इसमें एक और चीज याद रखने की क्या जरूरत है हमें कि अगर न्यूमिनेटर जो है डिनोमिनेटर के बराबर है, अभी हमने पढ़ा इंप्रॉपर फ्रैक्शन में, तो उसका जो आंसर रहेगा, जो फ्रैक्शन रहेगी वो फ्रैक्शन रहेगी यूनिटी के बराबर, वन के बराबर, यूनिटी के बराबर रहेगी, ठीक है। न्यूमिनेटर डिनोमिनेटर के बराबर है तो उसकी वो जो फ्रैक्शन हो जाएगी वो वन हो जाएगी, यूनिटी हो जाएगी। For example two upon two है, ये एक फ्रैक्शन है, दोनों न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर सेम है, टू वन जा टू, तो ये वन आ गया, ठीक है। तो फ्रैक्शन क्या हो जाएगी, यूनिटी हो जाएगी, ठीक है। अब मिक्स्ड फ्रैक्शन क्या होती है, मिक्स्ड फ्रैक्शन, मिक्स्ड फ्रैक्शन क्या होती है? मिक्स्ड फ्रैक्शन में एक consists of integer and fraction, और फ्रैक्शन जो रहेगी ये प्रॉपर रहेगी, प्रॉपर फ्रैक्शन जो है, ठीक है, ये रहेगी। मिक्स्ड फ्रैक्शन क्या होती है, जिसमें एक इंटीजर होगा और एक फ्रैक्शन होगी। For example one complete one upon two is a mixed fraction, one and half, ठीक है। Three complete two upon three, two upon three, ये रहेगी मिक्स्ड फ्रैक्शन। अभी इसी में से एक जो है मिक्स्ड फ्रैक्शन जो है, मिक्स्ड फ्रैक्शन को हम एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं। One complete one upon two क्या किसके बराबर है, तो ये कैसे होगा, one complete one upon two, one into two, one into two plus one upon two, ऐसे हो जाएगा, टू वन ज़ा टू। ये क्या हुआ, इसके साथ मल्टीप्लाई हुआ और ये इसके साथ प्लस हुआ, डिनोमिनेटर सेम रहेगा, ठीक है, plus one upon two, three upon two, ठीक है। तो ये थ्री अपॉन टू क्या है, अभी हमने पढ़ा न्यूमिनेटर अगर बड़ा होगा डिनोमिनेटर से तो वो इंप्रॉपर फ्रैक्शन है, सिंपल, कोई मुश्किल बात है नहीं इसमें, ठीक है। और सेम ऐसे हो सकता है इंप्रॉपर फ्रैक्शन जो है, ये जो इंप्रॉपर फ्रैक्शन है, इंप्रॉपर फ्रैक्शन को हम मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं, इंप्रॉपर फ्रैक्शन को हम मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो सेवन अपॉन टू है जैसे, ये एक इंप्रॉपर फ्रैक्शन है, इंप्रॉपर फ्रैक्शन है, सेवन को डिवाइड करेंगे हम टू से, टू टू जार फोर, टू थ्री जार सिक्स, ठीक है, सॉरी टू थ्री जार सिक्स, ये आ गया वन, ठीक है। तो अभी यहां पर एक रिमाइंडर है, एक रिमाइंडर है, एक क्वोशेंट है, सॉरी एक क्वोशेंट है, डिवीजर है और एक रिमाइंडर है। तो टू क्या है, डिवीजर है, टू को ऐसे लिख देंगे, टू वन जार टू और थ्री, ठीक है, ऐसे हो गया। अब ये मिक्स्ड में हो गया, टू वन जार, सॉरी ऐसे नहीं, ये ऐसे हो जाएगा, टू थ्री जार सिक्स और वन, ठीक है। डिवीजर, क्वोशेंट और ये रिमाइंडर रहेगा, ये रहेगा डिवीजर, क्वोशेंट और रिमाइंडर, ठीक है। ये चीजें याद रखनी है। अब हम इंप्रॉपर फ्रैक्शन को आ, किसमें, मिक्स्ड फ्रैक्शन में भी कन्वर्ट करना सीख चुके हैं, ठीक है। इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस क्या होती हैं, इक्विवेलेंट और इक्वल फ्रैक्शंस, इक्वल और इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस क्या होती हैं, ठीक है। इक्वल और इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस क्या होती हैं, जिनकी वैल्यू जो है वो सेम रहेगी, with same value. For example two upon three जो है, ठीक है, और फोर अपॉन सिक्स है, ये इक्वल या इक्विवेलेंट है। कैसे? दोनों आ, में डिजिट्स बिल्कुल अलग हैं, ठीक है, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर अलग हैं, तो कैसे है ये? यहां पर देखो two two are four, two three are six, same value, same value आ रही है, तो ये इक्वल या इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस है, ठीक है। ये आ गई इक्वल और इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस, ठीक है। उसके बाद आ गई लाइक फ्रैक्शंस, लाइक फ्रैक्शंस और अनलाइक फ्रैक्शंस, ठीक है। लाइक फ्रैक्शन में denominator is same, denominator same होगा, यहां पर डिनोमिनेटर is different, different रहेगा यहां पर डिनोमिनेटर। फॉर एग्जांपल यहां पर अगर फॉर एग्जांपल मैं देता हूं two upon fifteen, three seven upon fifteen, तो इनमें डिनोमिनेटर सेम है, लाइक फ्रैक्शंस हैं। यहां पर अगर two upon fifteen, three upon six, इनमें डिनोमिनेटर अलग है, तो ये क्या हो गई, ये हमारी हो गई अनलाइक फ्रैक्शंस, ठीक है। ये अनलाइक फ्रैक्शंस हो गई, इजी। अनलाइक फ्रैक्शंस को हम लाइक फ्रैक्शंस में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमारे पास कोई दो अनलाइक फ्रैक्शंस दी हुई हैं, थ्री अपॉन फाइव है और फोर अपॉन सेवन है, इनको बोला कि कन्वर्ट करो इसको लाइक फ्रैक्शंस में, ठीक है। तो हम दोनों के डिनोमिनेटर को देखेंगे, ठीक है, इसमें सेवन है, इसमें फाइव है, थ्री अपॉन फाइव है, तो हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर को भी सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे, यही सेवन, और न्यूमिनेटर को भी, तो सेवन थ्री ज़ार twenty one, seven five ज़ार थर्टी फाइव। ऐसे ही ऐसे ही सेम हम इसके साथ करेंगे, फोर अपॉन सेवन है, इसको हम डिनोमिनेटर को भी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, न्यूमिनेटर को भी करेंगे, तो फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी, फाइव सेवन ज़ार थर्टी फाइव, दोनों के डिनोमिनेटर सेम हो गए। अब ये लाइक फ्रैक्शंस हो गई, अब ये लाइक फ्रैक्शंस हो गई, ठीक है। सिंपल है, कोई मुश्किल नहीं है, अभी बेसिक ही है, ठीक है। आगे आगे हम और नई चीजें सीखेंगे, ठीक है, जिसमें, जिससे आपको एग्जाम में आसानी होगी। इनको थोड़ा सा प्रैक्टिस करें, याद रखें, ठीक है। सिंपल फ्रैक्शंस क्या होती हैं? सिंपल फ्रैक्शंस, आज फ्रैक्शंस तक ही पढ़ेंगे। सिंपल फ्रैक्शंस क्या होती हैं? सिंपल फ्रैक्शंस वो फ्रैक्शंस होती हैं जिनमें न्यूमरेटर और denominator, numerator and denominator are integers, जिसमें इंटीजर्स होंगे न्यूमरेटर और denominator. For example three upon seven है, ठीक है, माइनस फोर अपॉन फाइव है, ठीक है। ये क्या है? ये सिंपल फ्रैक्शंस हैं, इंटीजर्स हैं इसमें, ठीक है। उसके बाद आ गई complex fraction. Complex fractions, complex fractions, complex fractions क्या होती हैं? जिसमें न्यूमरेटर डिनोमिनेटर या दोनों जो है वो फ्रैक्शनल नंबर होंगे, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमारे पास है टू अपॉन सेवन, ठीक है, plus three upon five complete two upon three. ये एक कॉम्प्लेक्स फ्रैक्शन है, ये एक कॉम्प्लेक्स फ्रैक्शन है। कॉम्प्लेक्स फ्रैक्शन को हम प्रॉपर इंप्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। यहीं पर हम देखेंगे इसको इससे मल्टीप्लाई करके सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन प्लस टू हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री अपॉन सेवन हो जाएगा। यहाँ पर भी फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन टू सेवनटीन हो, सेवनटीन अपॉन थ्री हो जाएगा। तो इसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये आगे हम सीखेंगे या अभी मैं करके दिखा देता हूं। यहाँ पर two upon seven plus three, seven three ज़ा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन और टू कितना हुआ ट्वेंटी थ्री। थोड़ा सा फास्ट करने की जरूरत हो, होगी, यहाँ पर प्रैक्टिस करने की जरूरत है। Upon seven upon five three ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन और टू कितने हुए सेवनटीन, सेवनटीन अपॉन थ्री, ठीक है। तो रेसिप्रोकेट जो प्रोसेस, रेसिप्रोकेशन की जो प्रोसेस है उसके थ्रू हम क्या करेंगे इसको, ये तो ट्वेंटी थ्री अपॉन सेवन रहेगा, ट्वेंटी थ्री अपॉन सेवन रहेगा इंटू थ्री अपॉन सेवनटीन हो जाएगा ये, ठीक है। तो यहां से हम इसको प्रॉपर या इंप्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों को, ठीक है, दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, जो भी आंसर आएगा वो आपका या प्रॉपर या इंप्रॉपर फ्रैक्शन होगा, ठीक है। कॉम्प्लेक्स फ्रैक्शंस को हम कन्वर्ट कर सकते हैं प्रॉपर या इंप्रॉपर फ्रैक्शन में, ठीक है। डेसिमल फ्रैक्शन क्या होती है? What is decimal fraction? Decimal fraction वो फ्रैक्शन होती है जिनके डिनोमिनेटर में, डिनोमिनेटर is power of of ten. जैसे थ्री अपॉन टेन जो है ये डेसिमल फ्रैक्शन है, सेवन अपॉन हंड्रेड जो है ये डेसिमल फ्रैक्शन है, eleven upon ten to the power nine जो है ये डेसिमल फ्रैक्शन है, ठीक है। जब हम इनको डिवाइड करेंगे तो हमारे पास कोई डेसिमल आएगा, ठीक है, तो ये डेसिमल फ्रैक्शन है, ठीक है। उसके बाद लास्ट जो हमारे पास फ्रैक्शन है ये, ये आ गई हमारी vulgar fraction, vulgar vulgar fraction. Vulgar fraction क्या होती है? डिनोमिनेटर जो होंगे are not the power of of ten, ठीक है। डिनोमिनेटर्स में पावर ऑफ टेन नहीं होगी, ठीक है। टेन या टेन के जो टेन का जो मल्टीप्लाई है स्क्वायर जो होगा या कुछ भी टेन हंड्रेड थाउजेंड कुछ भी होगा वो नहीं होगा इसमें, ठीक है। For example three upon seven है, टू अपॉन थ्री है, बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं, वन अपॉन इलेवन है, ठीक है, सेवन अपॉन ट्वेंटी वन है, ठीक है। ये जो है ये क्या होंगी, वल्गर फ्रैक्शंस होंगी। इसमें डिनोमिनेटर्स जो होंगे वो टेन की पावर नहीं होंगे, ठीक है। तो ये आज का हमारा जो है इसका लेक्चर का पार्ट जो है ख़त्म हो जाएगा। आज एक पार्ट ख़त्म कर देते हैं। अभी हम इसके बाद पढ़ेंगे राउंडिंग ऑफ, राउंडिंग ऑफ कैसे करते हैं, ठीक है, किसी भी डेसिमल फ्रैक्शन को, ठीक है, डेसिमल प्लेसेस में राउंडिंग ऑफ कैसे करेंगे। उसके बाद हमने जो पढ़ना है वो है कम्प्लेक्स नंबर्स। कम्प्लेक्स नंबर्स क्या होते हैं, डिविजिबिलिटी रूल्स पढ़ेंगे हम, इंपॉर्टेंट है डिविजिबिलिटी रूल्स, काम आने वाली चीज़ें, उनकी एग्जांपल्स भी देखेंगे हम अगले पार्ट में, ठीक है। उसके बाद हम इसमें देखेंगे कि नंबर ऑफ जीरोस कैसे काउंट किए जाएं, ठीक है, लास्ट डिजिट या यूनिट प्लेस पे जो डिजिट है उसको कैसे फाइंड आउट किया जाए, ये सब चीज़ें हम पढ़ेंगे अगले सेशन में, सॉरी अगले पार्ट में, अगले सेशन में नहीं, ठीक है। कुछ आ, और लॉज हैं इनके, laws of surds and laws of indices, polynomial theorem अगर हम देखें कर सकते हैं, यहाँ पर कर देंगे हम, रिमाइंडर थ्योरम कर देंगे, रिमाइंडर थ्योरम ज़रूरी भी है पढ़नी, ठीक है, ये सब पढ़ेंगे। और साथ ही में मैं आपको बताना चाहूँगा कि Jupiter Classes की जो ई बुक्स हैं वो Jupiter Classes की ऐप पर हैं, उनको जाके एक्सेस करिए, ठीक है, ज़्यादा प्राइस नहीं है उनका, उन पर जाके वहाँ पर जितनी भी ई बुक्स हैं उनको बाई करें, आपको दिख जाएगा कि फ़र्क बहुत ज़्यादा है। बहुत सारी मेहनत करते हैं जितने भी यहाँ पर टीचिंग स्टाफ है जो Jupiter Classes का, तो वहाँ पर जाएं, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों में, ठीक है। एग्ज़ाम ऐसे ही क्लियर होगा, ठीक है, अच्छे से पढ़ाई करें।